हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन की मैथ्स का chapter number nine perimeter and area की एक्सरसाइज 9.1। हमारे न्यू एडिशन में एक्सरसाइज 9.1 है और ओल्ड एडिशन में हमारी थी 11.2। सभी क्वेश्चन सेम है, आप इसको मैच कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है find the area of each of the following parallelogram. हमें यहाँ पे जितने भी पैरेललोग्राम दे रखे हैं, हमने इनका क्या फाइंड करना है, एरिया फाइंड करना है। बहुत ही सिंपल है पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड करना। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड करने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है बेस इंटू हाइट। अगर हमें बेस और हाइट दोनों दे रखी है तो हमने सिर्फ इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है, तो हमारा जो है पैरेललोग्राम का एरिया आ जाता है। ठीक है, base into height seven into four हम यहाँ लिखेंगे और ट्वेंटी एट स्क्वायर मीटर हमारा पैरेललोग्राम का एरिया आ जाएगा। ऐसे ही सेकंड में यहाँ पे भी हमें बेस और हाइट दे रखी है, हमने सिर्फ इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो हमारा पैरेललोग्राम का एरिया आ जाएगा। यहाँ पे है फिफ्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर। थर्ड में देखो इसका जो सी वाला है, सी में भी है area of parallelogram base into height. Base और हाइट हमें यहाँ पे दे रखी है, दोनों को बस आपने मल्टीप्लाई करना है तो 8.75 सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका वो पैरेललोग्राम का एरिया हम फाइंड हमने यहाँ पे कर लिया है 8.75 सेंटीमीटर स्क्वायर। ऐसे ही डी में है, यहाँ पे भी बेस इंटू हाइट है, यहाँ पे हमें जो है बेस जो है वो 4.8 सेंटीमीटर दे रखा है और हाइट जो हमें 5 दे रखी है, तो बेस इंटू हाइट करेंगे तो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर जो है वो हमारा इसका एरिया पैरेललोग्राम का आ जाएगा। ठीक है, ई में भी हमें सेम ऐसे ही करना है। यहाँ पे हमें यहाँ बेस दे रखा है, ये हमें हाइट दे रखी है, दोनों को हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे तो 8.8 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका जो है वो एरिया आ जाएगा पैरेललोग्राम का। क्वेश्चन नंबर टू देखो, क्वेश्चन नंबर टू में भी हमें एरिया ही फाइंड करना है, लेकिन अब हमें पैरेललोग्राम का नहीं, हमें ट्रायंगल का एरिया फाइंड करना है। अब आप ये चीज याद रखना कि जब हमें पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड करने के लिए बोला जाए तो हमारे पास बेस इंटू हाइट हमें करना होता है, हमारे पास बेस और हाइट दोनों होनी चाहिए तभी हम इसका एरिया फाइंड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमें जो ए से लेके ई पार्ट में हमें बेस और बेस और हाइट हमें दोनों दे रखी थी, इसलिए हमने सबका इजिली जो है इसका एरिया फाइंड कर लिया पैरेललोग्राम का। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सेकंड में भी एरिया ही फाइंड करना है, बट अब ट्रायंगल का करना है। ट्रायंगल का एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला है one upon two base into height. Parallelogram में वन अपॉन टू नहीं था, लेकिन ट्रायंगल में one upon two base into height है। अगर हमें बेस इंटू हाइट दे रखा है तो हम one upon two base into height लिखेंगे और जो कट हो सकता है उसको काट देंगे, बाकी सबको मल्टीप्लाई कर देंगे। ये दोनों टू से कट हो गए, टू थ्री जा सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इसका वो एरिया आ गया ट्रायंगल का। सेकंड में देखो यहाँ पे भी हमें जो है फाइव सेंटीमीटर बेस दे रखा है, थ्री पॉइंट टू जो है इसकी वो हाइट दे रखी है, तो one point two into base into height, one point two five into three point two. Three point two को आप जब फाइव से मल्टीप्लाई करोगे आपका आएगा सिक्सटीन। सिक्सटीन को आपने टू से डिवाइड कर देना या कट कर देना तो आपका आएगा एट सेंटीमीटर स्क्वायर आपका इसका एरिया आ जाएगा।
सी में देखो, यहाँ पे भी हमें जो है बेस थ्री दे रखा है, हाइट फोर दे रखी है, तो one upon two base into height, two one जा टू, टू टू जा फोर, थ्री टू जा सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर जो हमारा इसका एरिया आ जाएगा। डी में भी हमें देखो यहाँ पर जो है ये हमें बेस दे रखा है और ये हमारी हाइट है, तो base into height one upon two base into height, two से टू कट जाएगा, थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा ये इसका एरिया आएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखो यहाँ पे हमें दे रखा है फाइंड द मिसिंग वैल्यू। यहाँ पे हमें एरिया ऑफ पैरेललोग्राम सब में दे रखा है, किसी में बेस दे रखा है और किसी में हाइट दे रखी है, तो जिसमें जो चीज नहीं दे रखी हमें उसमें वो ही फाइंड करना है। जैसे कि यहाँ पे बेस दे रखा है, यहाँ पे हमें हाइट नहीं दे रखी, और यहाँ पे इसका जो एरिया है 246 सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाला निकालेंगे, इसकी हाइट फाइंड करनी है हमें। तो हाइट फाइंड करने के लिए पहले हमने यहाँ पे बेस लिख लिया जो कि हमें दे रखा है 20 सेंटीमीटर, हाइट हमें नहीं पता, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम हमें दे रखा है। एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का फॉर्मूला होता है बेस इंटू हाइट, तो हम इसी फॉर्मूले से जो है इसकी हाइट फाइंड करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा 246 आ गया हमारा एरिया, इक्वल किसके है, बेस इंटू हाइट के, बेस 20 है। अब यहाँ पर इसके साथ ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसके नीचे आके इसके साथ डिवाइड हो गया, टू से इसको हम कट कर देंगे तो आ जाएगा one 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 hundred twenty three upon में टू, नीचे से ये जीरो हटाएँगे, ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा, तो हाइट आ गई हमारी 12.3 मीटर। ठीक है, ऐसे अब हम इसका बी करेंगे। अब बी में हमें देखो हाइट दे रखी है, बेस नहीं दे रखा, तो हम इसकी हाइट निकालेंगे, हाइट दे रखी है, बेस नहीं देखा, तो बेस हमें इसमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे हमारी हाइट हो गई, बेस हमें निकालना है। ये हमारा इसका पैरेललोग्राम का एरिया दे रखा है, बेस इंटू हाइट लिखेंगे। ये सभी क्वेश्चन ना एक, एक ही जैसे एक ही तरीके से आपको सब करने हैं, इसी फॉर्मूले से सारे होंगे बेस इंटू हाइट से। जब आपको बेस निकालना होगा तो जो है हाइट आपकी इसके नीचे आ जाएगी, और जब आपको हाइट निकालना होगा तो बेस जो है वो इसके नीचे डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, पिछले वाले हमने ए पार्ट में क्या किया था, हमें उसके अंदर बेस निकालना था तो हमें यहाँ पे हाइट दे, हमें इसके अंदर क्या निकालना था, <clears throat> हाइट निकालनी थी, तो हमने बेस से डिवाइड कर दिया था, है ना। अब हमें हाइट दे रखी है, बेस नहीं दे रखा, तो अब हम हाइट से डिवाइड कर देंगे। जो चीज दे रखी होगी ना आपने उस एरिया को उससे डिवाइड कर देना, कट कर देना है। ठीक है, यहाँ पे हम 15 इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, यहाँ पे आके डिवाइड हो गया, यहाँ पे ये हमारा जो है ये 5 के टेबल से कट हो जाएगा, और कट होने के बाद 103 अपॉन में 10, नीचे 1 0 है, नीचे से 1 0 हट जाएगी और 1 डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा, तो ये हमारा बेस हो गया। ठीक है, ये हम दोनों इसको जो है हम 5 के टेबल से कट करेंगे, उसके बाद ही हमारा 3 के टेबल से जो है वो कट होगा। सी में भी हमें बेस ही फाइंड करना है, हाइट हमें दे रखी है, पैरेललो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ये है, बेस इंटू हाइट हम यहाँ पे लिख लेंगे। हमें अब हाइट दे रखा है तो हम इसको हाइट से डिवाइड कर देंगे, जो हमारी हाइट दे रखी है। तो यहाँ पे आ जाएगा अपॉन में 8.4। अब देखो इसको कैसे कट करेंगे। ये है 48.72 अपॉन में है 8.4। नीचे से हमारी एक ये पॉइंट हटेगा, ऊपर एक जीरो आ जाएगी क्योंकि पॉइंट से पहले एक डिजिट है। अब ऊपर से हमारा ये पॉइंट हटेगा, उससे पहले दो डिजिट थी तो नीचे दो जीरो आ जाएंगी। वन जीरो से वन जीरो हमारी कट हो जाएगी। टू से इसको आप कट कर सकते हो, नहीं तो इसको आप फोर से भी कट कर सकते हो। फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर और जीरो, ठीक है। फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। अब ये सेवेंटी, फोर टू जा एट है, ये हमारा फिर वन से चला जाएगा। फोर वन जा फोर और यहाँ पे आ, ये हो गया फोर, तो five six seven, thirty two बन गया ये हमारा, तो फोर एट जा थर्टी टू। अब ये जो है हमारा चला जाएगा, आ, ये हमारा जा सकता है ट्वेंटी वन है, तो ये हमारा सेवन के टेबल से भी जा सकता है। सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन जीरो, और ये जो है चला जाएगा सेवन वन जा सेवन, ये जो ट्वेल्व है ना ये सेवन वन जा सेवन हो जाएगा, और eight nine ten eleven twelve, five हमारा इधर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा, ये फिफ्टी वन बन गया, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन हो जाएगा। और उसके बाद हमारा जो है fifty, forty nine, fifty, fifty one, two इधर चला जाएगा, तो हमारा सेवन फोर जा ट्वेंटी एट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये हमारा चला जाएगा सिक्स के टेबल से जा सकता है, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फाइव जा थर्टी, ठीक है, फाइव आ गया। उसके बाद ये चला जाएगा सिक्स टू जा ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, फाइव हमारा इधर चला गया, फिफ्टी फोर बन गया, और ये हो गया हमारा सिक्स नाइन जा फिफ्टी फोर, तो ट्वेंटी नाइन अपॉन में फाइव आ जाएगा हमारा ये। अगर आप इसको टू के टेबल से या किसी और टेबल से जो कट हो सकता है, जिस जिस टेबल से आप उसको उस उस टेबल से कट कर सकते हो। जरूरी नहीं कि जिस टेबल से मैंने किया आपको भी सेम उसी टेबल से करना है। अगर टू से हो जाएगा, थ्री से, जैसे भी जिस, जिस भी टेबल में दोनों डिजिट हमारी सेम में आनी चाहिए, ठीक है, उसी हिसाब से आप इसको कट कर लेना। तो ट्वेंटी नाइन अपॉन में फाइव, लेकिन ये ध्यान रखना कि हमारे दोनों जब भी हम कटिंग करते हैं एक ही टेबल से ऊपर न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों कटना चाहिए। ऐसा ना हो कि ऊपर वाला तो नंबर हमारा उस टेबल से कट रहा है लेकिन नीचे वाला नहीं कट रहा, तो फिर वो हमारा नहीं कट रहा, इसका मतलब उस टेबल से दोनों सेम टेबल से कट होना चाहिए ऊपर नीचे। तो ट्वेंटी नाइन अपॉन में फाइव आ गया। अब दोनों को हम डिवाइड कर देंगे, फाइव को ट्वेंटी नाइन से डिवाइड करोगे तो फाइव पॉइंट एट सेंटीमीटर जो है आपका वो बेस आएगा, ठीक है। अब डी में हमें बेस दे रखा हाइट निकालनी है, तो यहाँ पे हम इसका लिख लेंगे area of parallelogram base into height. Parallelogram का एरिया हमारा ये है, बेस हमें दे रखा है, अब हम इसको बेस से डिवाइड करेंगे क्योंकि हाइट निकालनी है। यहाँ से एक जीरो हटेगी, ऊपर चली जाएगी, ऊपर से पॉइंट हटेगा, यहाँ से पॉइंट हटेगा, ऊपर एक जीरो चली जाएगी, यहाँ से पॉइंट हटेगा, नीचे दो जीरो आ जाएंगे, जीरो से जीरो हमारा कट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, वन सिक्स थ्री एट और नीचे बचेगा वन फाइव सिक्स जीरो ठीक है? यही बचेगा ना? अब ये हमारा जो है, आप इसको टू के टेबल से भी कट कर सकते हो। शुरू आप इसको टू के टेबल से कर लो। टू सेवन जा फोर्टीन, वन इधर चला गया, टू एट जा सिक्सटीन, जीरो आ गया। फिर इसको आप टू से कर लो, टू एट जा सिक्सटीन, टू वन जा टू, और इधर चला गया टू नाइन जा एटीन हो गया। अब फिर देखो कौन से टेबल से जा सकता है ये हमारा, क्योंकि ऊपर नाइन है और नीचे क्या हमारा जीरो दे रखा है। अब हम इसको जो है थ्री से कट कर देंगे। थ्री टू जा सिक्स, वन इधर चला गया, एटीन बन गया, थ्री सिक्स जा एटीन, जीरो आ गया। यहाँ पे देखो थ्री टू जा सिक्स और टू जो हमारा इधर चला जाएगा सेवन ट्वेंटी वन बन जाएगा। थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है। तो टू सेवेंटी थ्री अपॉन में टू सिक्सटी आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को जो है वो हम यहाँ पर डिवाइड कर लेंगे। यहाँ पे हम डिवाइड करके देख लेते हैं इसको, टू सिक्सटी और टू सेवेंटी थ्री, वन से चला जाएगा टू सिक्सटी थ्री, सेवन में से सिक्स गए वन, ठीक है। अब हमारा यहाँ पे आ जाएगा ऊपर डेसिमल, <clears throat> यहाँ पर आ जाएगा हमारा पॉइंट, <clears throat> या ये अब हमारा जाएगा। अभी क्या है, वन थर्टी जो है वो टू सिक्सटी से छोटा है, तो हमें यहाँ पे एक जीरो और लगानी पड़ेगी और यहाँ पर हमारा एक जीरो और आ जाएगी, तो थर्टीन हंड्रेड बन गया। अब ये फाइव से चला जाएगा, टू सिक्सटी फाइव जा थर्टीन हंड्रेड, ठीक है। तो ये आ गया हमारा वन पॉइंट जीरो फाइव जो है वो इसकी हाइट आ गई। क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। यहाँ पे भी जो है ना मिसिंग वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पे एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें दे रखा है, यहाँ पे हमें बेस दे रखी है, यहाँ हमें हाइट फाइंड करनी है। तो बेस हमें दे रखा है, बेस हमने लिख लिया, हाइट हमें फाइंड करनी है। एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें दे रखा है 87 सेंटीमीटर स्क्वायर और एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है one upon two base into height, ठीक है। तो area of triangle one upon two, base की जगह बेस, हाइट हमें निकालनी है। तो यहाँ पे देखो ये जो है वो हमारा बन रहा है one upon two into fifteen, लेकिन ये जब हमारा इधर चला जाएगा और क्योंकि हमें हाइट फाइंड करनी है तो हमारा बन जाएगा एट्टी सेवन। अगर मैं फिफ्टीन को वन से मल्टीप्लाई करूँ तो फिफ्टीन अपॉन में टू आ जाएगा, तो लेकिन ये क्या हो जाएगा, ये इधर जाके रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो टू अपॉन में फिफ्टीन हो जाएगा ये, ठीक है। अब ये जो हमारा कट जाएगा, थ्री के टेबल से हमारा कट हो जाएगा, तो आ जाएगा twenty nine into two upon में फाइव। ट्वेंटी नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी एट अपॉन में फाइव और दोनों को डिवाइड करेंगे तो इलेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर इसकी हाइट आ जाएगी, ठीक है। इसका सेकंड वाला देखते हैं। सेकंड वाले में हमें बेस निकालना है, हाइट दे रखी है और एरिया दे रखा है। तो यहाँ पे हमने एरिया लिख लिया, बेस फाइंड करनी है, height one upon two into base into height, वही वाला जैसे हमने फर्स्ट में किया था, one upon two into base, height हमें जो है यहाँ पे दे रखी है। तो ये भी हमारा इधर चला जाएगा, तो टू अपॉन ये जो three point thirty one point four है ये हमारा इधर आ जाएगा, टू हमारा ये रेसिप्रोकल हो जाएगा ना। अगर आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो थर्टी वन पॉइंट फोर अपॉन में टू आ जाएगा, लेकिन जब ये इधर चला जाएगा तो टू अपॉन में थर्टी वन पॉइंट फोर आ जाएगा। अब जो है ये हमारा कट हो जाएगा, ये हमारा थ्री के टेबल से जो है वो कट हो जाएगा ये।
उसके बाद सीधा ये हमारा 157 के टेबल से जाएगा ये, ठीक है। तो उसके बाद ये हमारा जो बच गया है टेन, टू और फोर, इन तीनों को हमने मल्टीप्लाई किया तो 80 मिलीमीटर जो है वो इसका क्या आ गया, बेस आ गया, ठीक है। इसका थर्ड देखते हैं सी। सी में हमें बेस दे रखा है, हाइट फाइंड करनी है, तो यहाँ पे बेस लिख लिया, हाइट हमें निकालनी है, एरिया ऑफ ट्रायंगल लिख लिया, area of triangle one upon two into base into height. ये हमारा हो गया area one upon two, base हमें ट्वेंटी टू दे रखा है, हाइट निकालनी है, ये हमारा इधर चला जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, यहाँ से हमारा ये डेसिमल हट जाएगा और नीचे हमारी ये जीरो आ जाएगी, दोनों टू से कट हो जाएँगे। टू से कट होने के बाद हम नीचे लिखेंगे क्या बचेगा हमारा सेवनटीन हंड्रेड फाइव और वन हंड्रेड टेन। अब ये दोनों जो है हमारे कौन से टेबल से चले जाएँगे, ये जो है हमारा चला जाएगा फाइव के टेबल से चला जाएगा, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, ये भी हमारा फाइव से चला जाएगा, दोनों हमारे फाइव से चले जाएँगे। उसके बाद ये जो है हमारा इलेवन के टेबल से कट होगा, ठीक है। तो थर्टी वन अपॉन में टू आ जाएगा और इन दोनों को डिवाइड कर देंगे तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर जो है वो इसकी हाइट आ जाएगी। अब हम देखते हैं question number five. Question number five में हमें दे, दे रखा है P Q R S is a parallelogram. यहाँ पे हमें पी क्यू आर एस एक पैरेललोग्राम दे रखा है जिसके अंदर जो क्यू एम है is the height, Q M हमें यहाँ पे हाइट दे रखी है from Q to S R. देखो ये क्यू है और ये हमारा एस आर है, ये हमारी क्या है क्यू और ये हमारा है एस आर, ये इसकी हाइट दे रखी है, ठीक है। और अगर हम दूसरे देखें तो क्यू एन भी हमारी एक हाइट दे रखी है from Q to P S, ठीक है। देखो यहाँ पर जो इसके ऊपर जो हमारी हाइट दे रखी है वो हमें ये दे रखी है, यानी कि ये इसके ऊपर हमारी ये हाइट दे रखी है। और अगर हम यहाँ देखें पी एस तो उसके ऊपर हमारी ये हाइट दे रखी है, ठीक है, दो हाइट दे रखी है इसमें। और उन्होंने बताया कि जो एस आर है वो ट्वेल्व सेंटीमीटर है और जो क्यू एम है, ये जो हाइट है इसकी सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर है। तो हमें फाइंड क्या करना है, find the area of parallelogram P Q R S. एक तो हमें इसका एरिया फाइंड करना है, दूसरा इन्होंने बोला है जो क्यू एन है ये जो है अगर ये पी एस एट सेंटीमीटर है तो इसकी हाइट फाइंड करनी है। एक तो पूरे का पूरे का एरिया का पैरेललोग्राम का एरिया फाइंड करना है, दूसरा हमें इसकी भी हाइट फाइंड करनी है, ठीक है। तो ये दो चीजें इन्होंने हमसे इसमें पूछी है क्वेश्चन नंबर फाइव में। तो यहाँ पे पहले आप देखो, पहले हम यहाँ से देखते हैं इसका जो है एरिया ऑफ पैरेललोग्राम का जो फॉर्मूला होता है बेस इंटू हाइट होता है। यहाँ पे हमें ये बेस भी दे रखा है और हमें ये हाइट भी दे रखी है, तो हम इजीली इसका एरिया निकाल लेंगे S R into Q M करके, बेस इंटू हाइट दोनों को मल्टीप्लाई किया, ninety point ninety one point two centimetre square इसका एरिया आ गया पूरे का। अब हमें क्या निकालनी है, इसकी हाइट निकालनी है। अगर उन्होंने बोला अगर पी एस एट सेंटीमीटर है पी एस अगर एट सेंटीमीटर, ये हमारा पी से लेके आएगा, यानी कि अगर बेस इसका एट सेंटीमीटर है तो उसकी हाइट निकालो, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास एरिया ऑफ पैरेललोग्राम तो आ ही चुका है, बेस इंटू हाइट का ही फॉर्मूला लगाएँगे। पी एस एट है, क्यू एन निकालना है, तो ये यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई और इधर आके इसके साथ डिवाइड हो जाएगा। यहाँ से ये डेसिमल हटेगा, नीचे हमारे एट के साथ जीरो आ जाएगी, और फिर ये हमारा जाएगा, आ, ये हमारा जाएगा, ये हमारा दोनों एट के टेबल से चला जाएगा, ठीक है। ये दोनों एट से कट हो गया तो आ गया वन वन फोर अपॉन में टेन, नीचे से जीरो हटाएँगे, ऊपर वन डिजिट के बाद पॉइंट आ जाएगा, तो हमारा क्यू एन आ जाएगा इलेवन पॉइंट फोर सेंटीमीटर, ठीक है। सिक्स देखो, सिक्स में है हमारा D L and D L and P B M. ये देखो ये हमारा डी एल है और ये हमारा बी एम है, यानी कि दोनों ये हाइट है, है ना, height on the side A B, A B की एंड द एडी की। एक हमारी जो है ए बी की साइड है, एक हमारी जो है एडी की साइड है। पैरेललोग्राम एबीसीडी में if the area of parallelogram is, यहाँ पे हमें एरिया जो है पैरेललोग्राम का दे रखा है, उन्होंने बोला अगर एरिया ऑफ पैरेललोग्राम इतना है तो ए बी हमें 35 सेंटीमीटर दे रखा है, ए डी हमें 49 सेंटीमीटर दे रखा है। तो दोनों जो हाइट्स हमें यहाँ पे दे रखी है वो हमें फाइंड करनी है, यानी कि इसके अंदर हमें एक एरिया दे रखा है और दोनों हमें बेस दे रखे हैं। अब दोनों की हमें जो है वो हाइट इसके अंदर फाइंड करनी है। तो जब हमारे पास एरिया होता है ना तो हम हाइट इजिली फाइंड कर सकते हैं, जब हमारे पास एरिया होता है तो इजीली हम बेस भी फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे तो इन्होंने एरिया दे ही रखा है, तो area of parallelogram ABCD equal base into height. तो यहाँ पे हमने एरिया लिख दिया, बेस हमारा एडी है और हाइट हमारी बीएम है इसके अंदर, तो यहाँ पे लिख दिया, ये इसके साथ यहाँ पे आके इसके साथ ये डिवाइड हो जाएगा, सेवन से हम इसको कट कर देंगे तो थर्टी सेंटीमीटर जो है वो हमारा इसका जो है क्या निकल आएगा, जो बी एम है ये वाला बी एम जो है वो थर्टी सेंटीमीटर इसका हमारी हाइट निकल आई। ऐसे ही दूसरे की भी निकाल लेंगे हम, base A B into D L कर देंगे। अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, थर्टी फाइव, यहाँ पे हमें जो बेस दे रखा था ना एडी, ये जो हमें एडी दे रखा था ये थर्टी फाइव सेंटीमीटर, हाँ एडी जो है, अच्छा अभी जो हमने निकाला है वो हमने ये निकाला है एडी, है ना, ये बेस लिया हमने फोर्टी नाइन और इसके ऊपर हमने ये बी एम फाइंड किया। अब हम ए बी बेस लेंगे और डी एल फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे हमने ए बी हमारा बेस है, डी एल हमें फाइंड करना है, तो थर्टी फाइव को हमने इसके साथ डिवाइड कर देना है, दोनों हमारे फाइव के टेबल से कट हो जाएँगे और आ जाएगा हमारा फोर्टी टू सेंटीमीटर डीएल। तो ये वाला जो है ये तो हमारा आ गया फोर्टी टू सेंटीमीटर और जो बी एम है ये हमारा आया था थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो गया हमारा question number six. Question number seven देखेंगे, यहाँ पे हमें एक ट्राइंगल दे रखा है, right angle A B, triangle A B C is the right angle At A, ए पे हमारा राइट एंगल बन रहा है 90 डिग्री। अब जो एडी है वो क्या है इसकी परपेंडिकुलर, ठीक है, टू बीसी। बीसी के ऊपर जो एडी है वो परपेंडिकुलर बन रहा है। अगर इफ ए बी, अगर ए बी 5 सेंटीमीटर है और बीसी, बीसी 13 सेंटीमीटर है, एसी 12 सेंटीमीटर है, तो find the area of triangle ABC. हमें इसका एरिया फाइंड करना है और साथ में हमें जो ऊपर ये हाइट दे रखी है ये भी हमें इसकी फाइंड करनी है। तो एरिया फाइंड करने के लिए हमारे पास जो है इसके अंदर हाइट भी होनी, अ, जो है इसमें बेस और जो हाइट हमारी यहाँ पर होनी चाहिए। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल के लिए हमारा जो फॉर्मूला होता है one upon two base into height होता है। तो यहाँ पे जो हमारा ए बी है, ये ए बी, ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, बेस है, और जो हमारा ए सी है इसके अंदर ये हमारी हाइट है। तो one upon two A B into A C, तो हमारा आ जाएगा one upon two A B हमारा 5 है और ए सी जो है वो हमारी हाइट। अगर आप इस तरीके से देखोगे ना इसको इस तरीके से, तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि इन्होंने ये बोला ना कि ए पे हमारा जो है वो राइट एंगल 90 डिग्री बन रहा है, तो यहाँ पे अगर ये 90 डिग्री बन रहा है तो ये हमारा बेस है और ये इसकी जो है वो हाइट है। देखो इस तरीके से इसके ऊपर ये हमारा बन रहा है, ये इसकी हाइट है, इसलिए यहाँ पे हम इसको हाइट की जगह पे एसी लिख रहे हैं। यहाँ पे हमारा इसको कट करके आ जाएगा टू सिक्स या ट्वेल्व, सिक्स फाइव या थर्टी सेंटीमीटर जो है वो हमारा एरिया निकल आया ट्राइंगल का। हमें इसका एरिया निकालना था, तो जब एरिया निकल आता है तो अब हम इजीली इसकी हाइट फाइंड कर सकते हैं। एरिया ऑफ ट्राइंगल जो है one upon two into base into height का ही फॉर्मूला लगाएंगे हम, और हमें जो दे रखा है हमारा एरिया जो हमने निकाला है वो 30 सेंटीमीटर है। वन अपॉन टू बेस हमारा जो है वो बीसी है इसके अंदर, और हाइट हमें जो है वो एडी निकालनी, इसमें बेस हमारा बीसी है और हाइट हमें इसमें ये निकालनी है। तो one upon two B C thirteen है, एडी फाइंड करना है, ये हमारा इधर चला जाएगा, इधर जाके रेसिप्रोकल हो गया, टू अपॉन थर्टीन हो गया हमारा ये। 30 को हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, सिक्सटी अपॉन थर्टीन आ गया, और यही हमारा जो है वो इसकी हाइट। अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो आपका डेसिमल में आ जाएगा। तो यही जो है वो हमारी क्या है, इसकी हाइट है। क्वेश्चन नंबर 8 देखो, triangle ABC is the isosceles, isosceles triangle है, दोनों साइड्स इक्वल है इसकी, और जो बीसी हमें यहाँ पे दे रखा है नीचे 9 सेंटीमीटर दे रखा है। द हाइट जो इसमें एडी दे रखी है, A to the height AD from A to BC, height जो है ए बीसी के ऊपर आ रही है ना, ये वाली देखो, ये ए वाली हाइट जो है वो बीसी के ऊपर आ रही है जो कि 6 सेंटीमीटर है, इसकी हाइट हमें 6 सेंटीमीटर दे रखी है। Find the area, area find करना है ट्राइंगल का हमें, and what will be the height from C to A B, और जो हमारी ये वाली हाइट है ना, ये, ये भी हमें फाइंड करनी है और उसका पूरे का एरिया भी फाइंड करना है। तो जब हमें ये वाली हाइट फाइंड करनी होगी तो हम बेस क्या लेंगे, ये बेस लेंगे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमें पूरे ट्राइंगल का एरिया फाइंड करना है, तो ये बेस लेंगे हम और ये हाइट लेंगे।
ठीक है, क्योंकि हमें ये दे रखी है यहाँ पर। तो यहाँ पे one upon two base into height, BC हो गया बेस, एडी हो गई हाइट, मल्टीप्लाई कर दो तो आ जाएगा 27 सेंटीमीटर कट करने के बाद। ठीक है, यानी कि पूरे का हमारा एरिया आ गया 27 सेंटीमीटर। अब एरिया ऑफ ट्राइंगल हमें क्या निकालनी है, ईसी निकालनी है, या सीई बोल लो या ईसी बोल लो, वो हमें निकालना। और एबी जो है अब हम इसके अंदर बेस लेंगे और ईसी जो है हम इसमें निकालेंगे। तो वन अपॉइंट टू बी हमारा क्या है, ए बी, और हाइट है हमारी सीई। तो one upon two A B क्या है, seven point five, CE find करना है, ये हमारा इधर चला जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। यहाँ से ये पॉइंट हटेगा तो टेन हमारा जीरो ऊपर लग जाएगा, या फिर आप टेन लगा लो ऊपर, या फिर इसके साथ जीरो भी लगा सकते हो। और फिर ये जो है हमारा फाइव के टेबल से भी कट हो जाएगा और थ्री के टेबल से भी कट हो जाएगा, और कट होने के बाद आ जाएगा हमारा थर्टी सिक्स अपॉन में फाइव। दोनों को डिवाइड कर देंगे तो सेवन पॉइंट टू सेंटीमीटर जो है वो क्या आ जाएगी, इसकी हाइट आ जाएगी सीई की। ठीक है, तो यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज 11.2 कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.